नमस्कार दोस्तों, Education Technology Gyan channel में आपका स्वागत है। आज हम पैन कार्ड के बारे में बताएंगे कि जो पैन कार्ड था पहले हमारा जो है एन एस डी एल के द्वारा बना रहे थे वो फेल हो गया था। कल हुआ था और यानी तीन तारीख को, जो पहले का जो वीडियो है वो मैं आपको लाइव कर रहा हूँ, तीन तारीख को हुआ था। अभी हम चार तारीख को उसको ट्राई कर रहे हैं कि वो पैन कार्ड बना या नहीं बनाया। तो अभी हम देखिए किस प्रकार से OTP ले रहे हैं। यहाँ पे OTP लेंगे आगे और आगे हम प्रोसेस करेंगे कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अभी सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद कंटिन्यू विद e-KYC करना है, तो ये प्रोसेस ले रहा है। यहाँ पे आपको OTP लगाना है, तो यहाँ पे OTP आ रही है, अभी लगा रहे हैं। उसके बाद सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद में ये मैसेज आया है कि इनकरेक्ट OTP, यानी आप यदि चार बार OTP use करते हो और वो गलत हो जाती है या रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो वो जो लिमिट है आपकी वो पूरी हो जाती है। इसलिए यहाँ पे ये बताया गया है कि यदि आपका पैसा कट गया है तो वो रिफ़ंड हो जाएगा, या फिर आप नया टोकन जनरेट करें। आपने का जो पैन कार्ड है वो अब नहीं बनेगा। ये इसने यही बताया है कि आप जो है अब नया टोकन जारी करें या नया फॉर्म जो है वो अप्लाई करें। और अपनी जो ईमेल आईडी है या मोबाइल नंबर है वो आगे जो लिंक दिया गया है इस पर यहाँ पे क्लिक करके और उसको वेरीफाई कर लें। हो सकता है आपके मोबाइल के अंदर OTP आ ही नहीं रहा हो और आपका आधार के आधार से जो है मोबाइल नंबर ईमेल ID link की न हो और आप ट्राई कर रहे हो, तो यदि आपके आधार से मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लिंक नहीं है तो वो पैन कार्ड जो है वो नहीं बनेगा। हम यहाँ पे आप सबसे पहले आधार नंबर लगाएंगे, उसके बाद उसका मोबाइल नंबर लगाएंगे और लगाने के बाद यहाँ पे OTP लेना है। जो सामने कैप्चर कोड दिखाई दे रहा है पहले वो लगाना है और उसके बाद में OTP लेना है। तो अब हम यहाँ पे OTP लेंगे। सेंड OTP कर दिया है। तो यहाँ पे आपको OTP लगाना है। देखिए ये कैप्चर कोड गलत हो गया है, हम दोबारा ट्राई कर रहे हैं। तो यहाँ पे अभी दोबारा OTP लेंगे। कैप्चर कोड बिल्कुल सही लगाना है, बड़ा तो बड़ा है, अक्सर छोटा छोटा लगाना है। सही लगाओगे तो ही OTP आएगी। अभी हम सेंड कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये जिसने बोला है कि दी मोबाइल नंबर है जी entered already verified with और रिकॉर्ड, यानी ये मोबाइल नंबर जो है वो पहले से वेरीफाई है, आपको दोबारा वेरीफाई करवाने की कोई आवश्यकता। ये आपके सामने मैसेज आ चुका है और मैं इस वीडियो में ये भी दिखाऊंगा कि वो पैसा कितने दिन में वापस आएगा और कब आएगा, किस प्रकार से आएगा, उसके लिए आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, वो सारा का सारा मैं इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। आप पूरा वीडियो गौर से देखें और चैनल से जुड़े रहें। कोई भी चीज़ जो है यदि आपको समझ में नहीं आ रही है तो कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि कमेंट करोगे तभी मालूम पड़ेगा कि आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई है।
तो अभी मैंने आपको बता भी दिया था कि ये जो है OTP गलत हो चुका है, चार बार आपने ट्राई कर लिया है तो अब उसका कुछ नहीं होने वाला, आप नया आवेदन कर दें। जो पैसा आपका कट गया है टोकन का एक सौ छः रुपये कुछ पैसा जो है वो दोबारा मिलेगा। इसका मैं हिंदी में ट्रांसलेट करके भी दिखा देता हूँ आपके सामने कि ये लाइनें क्या बोल रही हैं। देखिए, गलत OTP, आपने OTP जनरेट करने की अधिकतम सीमा जो है पार कर ली है, इसलिए आप e-KYC या साइन साइन मोड के द्वारा आवेदन नहीं बढ़ा सकते हैं, कृपया नया टोकन जनरेट करें। भौतिक मोड के साथ आप यानी जो फिजिकल डॉक्यूमेंट आप रजिस्ट्री करवा करके भेज सकते हो पैन ऑफिस में। नया आवेदन यदि आपका आधार में मोबाइल नंबर और ये नहीं है तो ईमेल आईडी। तो यहाँ पे हम दोबारा आवेदन कर रहे हैं। दोबारा आवेदन करने के लिए अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी कैंडिडेट की डिटेल्स है वो सारी की सारी यहाँ पे डाल देनी है। मैं वीडियो को बीच में स्किप करने वाला हूँ क्योंकि पैन कार्ड बनाना इस वीडियो में नहीं सिखाऊंगा। इसके बाद में देखिए हमारा गूगल क्रोम के अंदर your request could not be processed due to some technical issue दोबारा आ गया है। हम गूगल क्रोम के अंदर अप्लाई कर रहे थे, अभी हम दोबारा जो है मोजिला के अंदर अप्लाई करेंगे, यानी वही चीज़ जो है हमारा टोकन कट गया है वहाँ पर भी, तो अब यहाँ पे हम दोबारा अप्लाई करेंगे मोजिला के अंदर। हमने ब्राउज़र जो है वो चेंज कर दिया है, अब देखते हैं इसका क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। तो ये जो कंडीशन है ब्राउज़र चेंज करके सक्सेस होने वाली, ये हमेशा नहीं होती है। मैं जो कल टोकन काटा था, तीन तारीख का टोकन था और चार तारीख तक वो टोकन जो है वेरीफाई नहीं हुआ और लास्ट में वो रिजेक्ट हो गया। OTP आपके सामने चार बार रिजेक्ट हो चुकी है और वो पैसा जो है वो सेवन डेज़ के अंदर वापस आने के लिए बात आपके सामने मैसेज आया है। अब मैंने दोबारा टोकन काटा है और दोबारा गूगल क्रोम के अंदर वही कंडीशन वापस से हो गई थी टेक्निकल इश्यू वाला। तो अभी फिर से मैंने अभी उसी टोकन को तो दूसरा पैन कार्ड अप्लाई किया था, उसको हमें मोजिला के अंदर अप्लाई कर रहे हैं। देखिए मोजिला के अंदर ये पूरा सक्सेस हो चुका है। तो यहाँ पे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें ब्राउज़र चेंज करने की। कन्फर्म नहीं है कि वो सक्सेस हो जाए, लेकिन कोशिश करनी है कि आपको ब्राउज़र चेंज करना है, उसके बाद वो काम करना है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ऊपर जो है वो टिक मार्क करेंगे। टिक मार्क करने के बाद में जो OTP है वो लेना है और OTP लेने के बाद में आपको सबसे पहले नीचे आधार कार्ड नंबर डालना है, उसके बाद में OTP लेना है। तो हम OTP ले रहे हैं टिक मार्क करके। चेक मार्क नहीं करोगे तो OTP नहीं जाएगा। यहाँ पे OTP डालना है। तो हमें OTP आ रही है अभी, क्योंकि OTP में कई बार टाइम लग जाता है, तो थोड़ा 10-20 सेकंड आप वेट करें और उसके बाद में आराम से यहाँ पे OTP डालें। तो OTP आ चुकी है, अब हम OTP डाल रहे हैं और वेरीफाई करेंगे। तो ये हमारा पैन कार्ड जो है वो बन चुका है।
अभी देखिए जो मेरा पैसा कटा था वो तीन तारीख को मैंने अप्लाई किया था पैन कार्ड, तो कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं मिला। मैंने चार तारीख तक वेट किया। अब मैं चार तारीख को दोबारा आपके सामने जो है वो टोकन काटा और अभी आज सात तारीख हो चुकी है, तो चार दिन के बाद यानी तीन तारीख का जो पैसा कटा हुआ था वो सात तारीख को रिफंड आया एक सौ छः रुपये नब्बे पैसा। आपके सामने स्क्रीन के ऊपर है, आप खुद देख सकते हो। तीन तारीख का पैसा कटा हुआ सात तारीख को वापस आ गया, यानी तीन चार पाँच छः सात, यानी पाँचवें दिन पैसा आपका आएगा ही आएगा। और जो रिफंड के अंदर रिमार्क भी देख सकते हो, ये दोनों रिमार्क जो है वो आपको मैच करवा लेनी है कि किस टोकन का पैसा आपके पास से वापस आया। ये जो मैं डार्क कर रहा हूँ ये सब की अलग अलग हिस्ट्री होती है। तो ये देखिए तीन तारीख का पैसा जो है वो सात तारीख को वापस आ चुका है। तो इस प्रकार से आपको टोकन कट गया, कोई घबराना नहीं है। यदि आपकी OTP वेरीफाई नहीं होती है तो पहली OTP आपकी यदि वेरीफाई नहीं होती है तो आपको घबराना नहीं है बिल्कुल भी।